तो थमनिल देखकर ही आप लोग समझ गए होंगे कि इस वीडियो में काफ़ी कुछ नया सीखने के लिए मिलने वाला है और अगर आप एक math lover हैं तो I guarantee आपको इस वीडियो में काफ़ी मज़ा आने वाला है आप इंज्वाय करने वाले हैं तो अन्तक बने रहिए स्वागत है आप सबका competitive math tutorial में और आज हम लोग मिलकर पढ़ेंगे cyclic quadrilateral इसका lecture no.4 यह चल रहा है इसके पहले तीन lecture already आ चुके हैं जिसमें की काफ़ी कुछ अच्छे concepts हैं अच्छे previous year के question लिए गये हैं तो जरूर से उन videos को देखिए ठाकि concept आपके लिए रो ठीक है अब देखिए इ यह question में दिया हुआ है कि तीन consecutive angles इतना है और पूछा जा रहा है कि यह चौथा angle क्या होगा तो सबसे पहले मेरा method जो है वो आप लोग जानिए जिस तरीके से मैं suggest करता हूँ अपने students को ऐसे question को बनाने के लिए देखिए एक concept है कि cyclic quadrilateral में opposite angle का sum क्या होता है 180 degree होता है है तो a plus c 180 degree होना चाहिए, b plus d भी opposite angle का sum 180 degree होना चाहिए, तो भाई अगर दोनों का sum 180 ही है तो यह दोनों आपस में भी तो बरावर होगे मतलब a plus c और b plus d आपस में बरावर होगे इसका मतलब अगर 1 plus 5 6 है तो 4 प्लस something करके भी 6 आना चाहिए अगर ये 6 है तो यहां भी 6 आना चाहिए तो इसका मतलब है कि जरूर ये 4th angle का ratio 2 रहा होगा अगर ये 4th angle 2 रहा होगा तो फिर हम लोग ये भी कह सकते हैं कि 4 प्लस 2 6 मतलब B प्लस D 6 unit का value अगर 180 degree है तो 1 unit का value जरूर 30 degree होगा है ना इस 6 x 80 को काट के 30 लिखा जा सकता है तो 1 unit अगर 30 degree है तो ये 4th angle जो निकाला जाना है उस 2 unit का value जरूर 30 का दुगना मतलब 60 degree होगा जो की option number 2 में है और यही इसका answer है तो आया ये method समझ में ठीक है देखके इसका answer पता चल जाएगा अगर सही से आप इस concept को समझ रहे हैं तो इसके अलावे देखिए एक और method है इसका जिससे भी इस question को बनाया जा सकता है ठीक है अगर मान लो इस तरीके से नहीं सोच पा रहे हैं तब उस इस ठीके में क्या है अब देखो 1 इस ठू 4 इस ठू 5 तीन एंगल दिया हुआ है और 4 एंगल जो है उसका ratio 2 हम लोग निकाल सके कि भाई 1 प्लस 5 6 तो 4 प्लस 2 भी 6 ठीक है A प्लस C इकोल टू B प्लस T होना चीए अब चौथा एंगल का ratio भी निकल गया तो हम लोग ये क्या सकते हैं कि भाई 5 और 1 छे 4 और दे 6 6 छे 6 मतलब 12 unit चारो एंगल का सम कितना है 12 unit और ये पता है कि किसी भी quarter lateral के all 4 angles का सम कितना होता है भाई 360 degree तो 1 unit का value क्या होना चाहिए 12 से 360 को काटेंगे तो कितनी बार में काटेगा 30 बार में तो 1 unit का value 30 degree होना चाहिए और इस 2 unit का value अगर निकालें जो question में पूछ रहा है तो 2 unit क्या हो जागा 30 का दुगना 60 degree option number 2 तो ये दो तरीका है जिससे की exam में आपको solve करना है ठीक है लेकिन by chance ये method नहीं आता है इस तरीके से करना नहीं आता है और आप एक beginner है या फिर इस method को नहीं कभी पहले पढ़ाओ तो फिर आप ये भी कर सकते है जनरली जैसे लोग करते है एक circle के अंदर cyclic quadrilateral है कोई ठीक है A, B, C, D ये वो method है जिससे लोग जनरली करते है इन में से 3 angle का ratio 1, 4 और 5 पता है ठीक है तो A plus C A plus C 180 degree है तो भाई अगर हम लोग ये कहें कि A, B, C और D निकालना है A है X, B है 4X और C है 5X तो A plus C का मतलब कितना हो गया X plus 5X equal to 180 degree तो 6X equal to 180 degree या X बरावर कहें 30 degree ठीक है तो X बरावर 30 degree अगर आ गया है तो इस angle V का value कहा जा सकता है into 30, मतलब कितना 120 degree, अब angle B अगर 120 निकला है, तो angle D कितना होना चाहिए भाई, तो angle D का value क्या होना चाहिए, 180 degree minus angle B तो 180 में से अगर angle B का value 120 घटा दिया जाए तो क्या हैगा घटके, 60 degree तो angle D का value 60 degree, लेकिन ये method थोड़ा सा बड़ा हो जाता है तो आप लोग को वही पहले बाला दोरो method ये उस करना है next देखिए, अगला question क्या है in a cyclic quadrilateral, ABCD the side AB is extended to point X एक cyclic quadrilateral है तेखो, इसमें कहा जा रहा है कि AB is extended to X कुछ भी रही करना है, जैसे जैसे question कह रहा है सही figure draw करें किसी भी geometry के question में सबसे important ये है, कि figure सही-सही draw होना चाहिए आधा problem तो वही solve हो जाता है तो AB को extend किया गया X तक, अब क्या कहा जा रहा है X, B, C कितना है भाई, 82 degree अब X और B तो यहां मिल चुका है X, B मिल चुका है और C, तो C यहां पर कहीं ले लो ठीक है, ये X, B, C ये C यहां पर ले लिया और ये angle कितना दिया हुआ है 82 degree और क्या कहा जा रहा है, angle ADB 47 degree, तो D इधर कहीं होगा इस तरफ, ठीक है ये D जो है A A D B, A, D, C ठीक है, ये दोखो यहां पर D है, A, D, B अब इसमें A, D, B के बारे में पूछा जा रहा है ठीक है, angle A, D, B, A, D, B, ये angle ये कितना दिया हुआ है, 47 degree ठीक है, तो इस question में पूछा जा रहा है, angle B, D, C क्या होगा, भाई, B, D, C ये angle क्या होगा, ये पूछा जा रहा है ठीक है, B, D, C का value निकालना है figure अगर draw हो गया, तो उसके बाद फिर ये seconds का काम है अब देखो, एक concept है cyclic quadrilateral का, ये भी पिछले वीडियो C का value बराबर होगा, angle X, B, C के बराबर, ठीक है, इस interior angle का value, इस exterior angle के बराबर होगा ठीक है, इस concept को याद रखना है आरा बाद समझ में, अब angle ADC जो है, वो क्या है भाई, तो angle ADC आप देख रहे हैं कि दो-दो angle का सम है इसमें कौन-कौन से है, X और प्लस 47 degree, ठीक है बराबर, X, B, C X, B, C का value भी, direct given question में, 82, ठीक है, बस इतना साही सवाल में calculation है बागी तो concept था, और figure draw करने में जो मेहनत था, अब यह 47 अगर इधर आके घटता है, तो X का value क्या हो जाएगा, 82 minus 47 degree, जो कि आपका आएगा 35 degree, option number 2 इसका answer है, आया बात समझ में तो हाँ हो कीजी, कुछ ताकि बता चले कि समझ में आ रहा है, comment में कुछ लिखकर बताईए, comment नहीं करते हैं, आप लोग वीडियो तो पूरा देख रहाते हैं, लेकिन comment नहीं आते, तो अगर बात समझ में आये, तो भी बताईए, अगर कुछ नहीं समझ में आये, तो भी जरूर बताईए, कि यहाँ इस जगा पर सर्थ समझ में नहीं आये, ठीक है चलिए next question देखे हम लोग ABCD is a cyclic quadrilateral, of which AB is the diameter ठीक है, अब देखो, इसमें भी जासे-जासे question में कह रहा है, बस same to same हम लोग figure draw करते जाएगे, ठीक है सारा कलाकारी figure draw करने में ही है ABCD is a cyclic quadrilateral ABCD cyclic quadrilateral है जिसमें AB क्या है भाई, AB के बारे में कहा जा रहा है कि वो diameter है, तो चलो एक diameter draw कर लो इसमें, और इस diameter का नाम क्या देना है, इस diameter का नाम दूसरा diagonal है भाई, BT ये दो diagonal है और ये intercept कर रहे है E पर, ठीक है तो पूछा क्या जा रहा है, कि angle DBC दिया हुआ है 35 degree, तो D और B तो यहाँ है C, ये angle DBC ये है 35 degree ठीक है, और क्या AED के बारे में पूछा जा रहा है, AED D, इस angle के बारे में पूछा जा रहा है तो इसको अब पहले तो quadrilateral बनाईए, ठीक है और ये बात भी पहले बताया हुआ है, हमेशा figure इस तरीके इस draw होना चाहिए, कि A, B, C, D, ये चारो नेमिंग जो है clockwise ये anti-clockwise हो, तो यहाँ anti-clockwise आपको दिया हुआ है, तो हम लोग जानते है कि अगर ये angle 35 है, तो ये वाला angle भी 35 डिगरी होना चाहिए, है ना, क्योंकि क्योंकि chord CD से circumference पर एक ही तरफ जो भी angle subtend होंगे, चाहिए वो angle CAD हो, या angle CBD हो, ये दोनों angle आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है, ये भी concept है, chord का, ये CD chord से एक angle CAD ड्राव हुआ और एक angle CBD ड्राव हुआ, ये दोनों angle आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, अच इस चीज़ को मैं लिख देता हूँ, कि angle CAD बराबर angle CBD बराबर 35 degree होगे, ताकि आप लोग note कर सके, ठीक है, एक्जाम में वो ऐसे लिखना नहीं है, बस समझना है, ठीक है, दूसरा क्या है, कि इस angle पर विचार कीजिए, ये angle ADB, ये angle ADB जरूर 90 degree होगा, ठीक है, क्यों होगा 90 degree, क्योंकि ये semicircle का angle है, देखो, अगर AB diameter है, AB diameter है, और ये circumference पर ये angle बन रहा है, तो ये जरूर 90 degree होगा, वो semicircle का angle कहा जाता है, ठीक है, तो अब देखो, इसमें, हम लोग ये कह सकते हैं, कि भाई, तीसरा angle AED पूछा जा रहा है, तो AED के लिए क्या करना है, एक angle 35 प बच्वाला में थड हो जागा, उसमें time लगेगा काफी जादा, ठीक है, तो समझ ही क्या कह सकते हैं, कि एक concept और आप लोग को देने जा रहे हैं, जो आप direct use कर सकते exam में time saving के लिए, ठीक है, इस question को समझने में जो भी समय लगे, बनाने में समय नहीं लगेगा, ये एक right angle triangle ह ठीक है, जिसमें यहाँ पे 90 degree है, तो भाई, इस x और y दोनों angle का sum, इन दोनों angle का sum भी 90 होगा, क्यों, क्योंकि एक angle इसका already 90 है, तो बाकी दोनों भी का sum 90 होगा, तभी तो जोड के 380 बनेंगे, तो इस triangle, इस triangle, a, d, e में, हम लोग ये कह सकते हैं, कि भाई, angle d, a, e, plus, इस को मान लो, x, ठीक है, ये x मान लो, d, e, a, इन दोनों का sum 90 होना चाहिए, है न, मतलब कि 35 degree plus x बराबर कितना होना चाहिए, 90, तो x बराबर क्या होगा भाई, 90 minus 35, मतलब कितना, 90 में से अगर 35 गया, तो कितना हो जागा, 85 degree, ठीक है, तो ये option number 3, इसका answer है, आया बात समझ में अगर एक बर फिर से revision कर लो, देखो इसको क्या है, ये question कह रहा है, कि अगर ये angle 90 है, sorry, 35 है, तो ये angle 35 होगा, और ये angle कितना होगा, 90, circumference पर बन रहा है, semi circle का angle, तो ये 90, अब ये 90 अब ही है, ये 35 है, तो ये तीसरा angle निकालना बहुत आसान है, उसमें हम लोग कर सकते हैं क 35 प्लस x equal to 90, तो x equal to 90 minus 35, जो कि 55 है, एक्जाम में बस इतना calculation आपको करने का जूरत पड़ेगा, अगर आपका सही से practice है, और concept आपको पता है, तो नोट कर लिए इस question को, बहुत अच्छा question है, next question देखा जाए, in which of the following quadrilateral, opposite sides are not parallel, देखो, अगर quadrilateral को पढ़ा है सही से, तो आप देखते ही बता सकते को, भाई, rectangle, parallelogram, rhombus, तीनों में sides क्या होते हैं, parallel होते हैं, नहीं, देखिए, अगर हम लोग rectangle खीजे, तो इसमें क्या होते हैं, ये sides parallel हैं, ठीक है, ये भी parallel है, अगर हम लोग parallelogram खीषते हैं, parallelogram, ठीक है, ये parallelogram है, तो भाई, इसमें भी sides क्या है, opposite sides parallel ये इसके parallel है और ये इसके parallel है ठीक है और अगर rhombus खिसने है rhombus क्या है rhombus भी एक तरह का parallelogram होता है बस फर्क उसमें ये है कि उसके चारो side बराबर होते है ठीक है चारो side बराबर होते है तो ये है और परब आई तो अगर तीन के बारे में पता है तो जोथा पंशल कर सकते हैं लेकिन काईट का प्रॉपार्टी ठीक बी पता होना चाहिए देखिए काईट किस अस्οSpार्ड का उप्रॉपाटरि डी इसके प्रॉपाइप युछ डीक։ वाभी बताया जा चुका है, इस तैनल पे काइट से लेटे एक short video already available है अब लोग उसको देख सकते हैं, देखिए A, B, C, D ये एक काइट है, इसका property ये है कि ये adjacent sides जो हैं, ये बरावर होते हैं, मतलब A, B equal to A, D, ठीक है, और A, B equal to A, D, और ये B, C equal to D, C, ये side बरावर होंगे, तो पहला property तो ये है, adjacent sides बरावर A, B equal to A, D, और B, C equal to B, D, दूसरा property ये है, कि diagonals एक दूसरे को 90 degree पर काटते हैं, ठीक है, diagonal एक दूसरे को 90 degree पर काटेंगे, तो काइट का main ये ही दो परपरटी है, और इस वज़से चुकि diagonal एक दूसरे को 90 degree पर काटते हैं, और आपस में बरावर भी नहीं होते हैं, इसके sides जो है A, B और C, D, ये parallel नहीं हो पाता है, ठीक है, तो काइट पे एक detail वीडियो अलग से आप लोग को पता दिया जाएगा, इस चैनल पे आएगा, ठीक है तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए और तरह तरह के question जो भी है आपके cyclical party lateral से related क्योंकि फिलाल में यही topic चल रहा है, तो उसको आप बनाते रहिए, और अगर किसी भी तरह की लिक्कत हो, तो आप comment में पोच सकते हैं, ठीक है तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में